Hi friends, Hindi Decoded channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम अनुवाद की परिभाषा, इसकी आवश्यकताओं और विशेषताओं पर पहले भी चर्चा कर चुके हैं। आज के अध्याय में हम अनुवाद कितने प्रकार का, कितने प्रकार के होते हैं इस पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, इस विषय पर चर्चा करते समय आप देखेंगे कि मैंने अधिकतर स्थान पर स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा का प्रयोग किया है। तो चर्चा शुरू करने से पहले मैं आपको स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा का अर्थ बताना भी जरूरी समझती हूँ। स्रोत भाषा वह है जिस भाषा में कोई मूल कृति लिखी होती है, और लक्ष्य भाषा कौन सी है? लक्ष्य भाषा वह है जिसमें कृति को अनुवादित या फिर कृति का जिस भाषा में अनुवाद किया जाता है वही लक्ष्य भाषा कहलाती है। अब जैसे संस्कृत भाषा में लिखे गए रामायण का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद है, तो उसमें जो इसकी रामायण की पहली भाषा संस्कृत है वो स्रोत भाषा कहलाएगी, और जब इसका अनुवाद किया गया अंग्रेजी भाषा में, तो जिस भाषा में इसका अनुवाद किया गया वह लक्ष्य भाषा कहलाएगी। तो दोस्तों, अब हम जान चुके हैं कि स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा किसे कहते हैं। अब आपको इसे समझने में और अधिक आसानी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का अध्याय और जानते हैं अनुवाद के प्रकार। सबसे पहले हम जानेंगे गद्य पद्य पर आधारित अनुवाद। पहला होता है गद्य अनुवाद। गद्य अनुवाद वही गद्य में किए जाने वाले अनुवाद को गद्य अनुवाद किया जाता है, कहा जाता है। जैसे किसी भी गद्य रचना का गद्य में किया जाने वाला अनुवाद गद्यात्मक अनुवाद कहलाता है। लेकिन कुछ विशेष कृतियों का पद्य से गद्य में भी अनुवाद किया जाता है, जैसे मेघदूतम का हिंदी कवि नागार्जुन द्वारा किया गया गद्य अनुवाद इस तरह की श्रेणी में आएगा। अगला है पद्य अनुवाद। जब पद्य का पद्य में ही अनुवाद किया जाता है वह पद्य अनुवाद की श्रेणी में आता है। दुनिया भर में विभिन्न भाषाओं में लिखे गए काव्यों एवं महाकाव्यों के अनुवादों की संख्या असीमित है, जैसे इलियट के वेस्टलैंड, कालिदास के मेघदूत एवं कुमार संभवम तथा टैगोर की गीतांजलि इसके उदाहरण हैं। इनका विभिन्न भाषाओं में पद्यानुवाद किया गया है। साधारणतः पद्यानुवाद करते समय स्रोत भाषा में, यानी कि जो मूल भाषा है उसमें व्यवहृत छंदों का ही लक्ष्य भाषा में व्यवहार किया जाता है। यानी कि स्रोत भाषा में जो छंद जिस लिखे, जिस तरह लिखे जाते हैं, अनुवाद करते वक्त लक्ष्य भाषा में उसका उसी तरह से उसको लिखा जाता है। छंद मुक्तानुवाद किस कौन से होते हैं दोस्तों? इस प्रकार के अनुवादक को स्रोत भाषा में व्यवहार किए गए छंदों को अपनाने की कोई बाध्यता नहीं होती, यानी कि मूल छंदों को अपनाने की। अनुवादक विषय के अनुरूप लक्ष्य भाषा का कोई भी छंद चुन सकता है। साहित्य में ऐसे अनुवाद विपुल संख्या में देखने को मिलते हैं।
आगे हम जानते हैं साहित्य विधा पर आधारित अनुवाद कौन से होते हैं। पहला है काव्य अनुवाद। स्रोत भाषा में लिखे गए काव्य का लक्ष्य भाषा में रूपांतरण काव्य अनुवाद कहलाता है। यह आवश्यकता अनुसार गद्य, पद्य एवं छंद में किया जाता है। उदाहरण के लिए होमर के महाकाव्य इलियड एवं कालिदास के मेघदूतम एवं ऋतु संहार इसके उदाहरण हैं। नाट्य अनुवाद दोस्तों, किसी भी नाट्य कृति का नाटक के रूप में ही अनुवाद करना नाट्य अनुवाद कहलाता है। नाटक रंगमंचीय आवश्यकताओं एवं दर्शकों को ध्यान में रखकर ही हमेशा लिखा जाता है। अतः इसके अनुवाद के लिए काफ़ी अधिक अभ्यास की आवश्यकता होती है। संस्कृत के नाटकों के हिंदी अनुवाद तथा शेक्सपियर के नाटकों के अन्य भाषाओं में किए गए अनुवाद इसके उत्कृष्ट उदाहरण माने जाते हैं। कथा अनुवाद, इसके अंतर्गत कहानियों एवं उपन्यासों का कहानियों एवं उपन्यासों के रूप में ही अनुवाद किया जाता है। विश्व प्रसिद्ध उपन्यासों एवं कहानियों के अनुवाद काफ़ी प्रचलित एवं लोकप्रिय हैं। प्रेमचंद की कहानियों का दुनिया की विभिन्न भाषाओं में अनुवाद किया गया है। ये सब कथा अनुवाद के अंतर्गत ही आता है। इसके अलावा अन्य साहित्यिक विधाओं के अनुवाद, जिसके अंतर्गत रेखा चित्र, निबंध, संस्मरण, रिपोर्ताज, डायरी एवं आत्मकथा आदि के अनुवाद आते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू की कृति डिस्कवरी ऑफ इंडिया तथा महात्मा गांधी एवं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथाओं के विभिन्न भाषाओं में किए गए अनुवाद इसके उत्कृष्ट उदाहरण हैं। अब हम जानते हैं विषय पर आधारित अनुवाद, जैसे इसका पहला उदाहरण ललित साहित्य अनुवाद। दोस्तों, साहित्यिक विधाएँ जैसे कविता, ललित निबंध, कहानी, डायरी, आत्मकथा, उपन्यास आदि के अनुवाद इसके अंतर्गत आते हैं। धार्मिक पौराणिक साहित्य अनुवाद, नाम से स्पष्ट है कि विभिन्न धर्मों के मानक धर्म ग्रंथों जैसे गीता, भागवत, कुरान, बाइबल, वेद, उपनिषद आदि के अनुवाद इसके अंतर्गत आते हैं। वैज्ञानिक एवं तकनीकी सामग्री के अनुवाद, दोस्तों इनमें तकनीक को मुख्य रखा जाता है और इसमें शैली हमेशा गौण रहती है। साहित्यिक अनुवादों में प्रायः क्यों से ज़्यादा कैसे का महत्व होता है, जबकि वैज्ञानिक अनुवाद में कैसे से ज़्यादा क्या का महत्व होता है, क्योंकि इसमें भाव का अनुवाद नहीं होता। जो भी वैज्ञानिक और तकनीकी अनुवाद होते हैं उसमें भावों की कोई वैल्यू नहीं होती, प्रायः शब्द अनुवाद ही इसमें अपेक्षित होता है। इसमें पारिभाषिक शब्दावली का प्रयोग किया जाता है, ध्वन्यात्मक या व्यंग्यात्मक शब्दावली का इसमें प्रयोग नहीं किया जाता। कुल मिलाकर इस प्रकार के अनुवाद में सूचना, संकल्पना तथा तथ्य महत्वपूर्ण होते हैं। और सबसे जरूरी बात यह है कि इस अनुवाद में जो अनुवादक है उसे विषय का सम्यक जानकार और प्रशिक्षित होना भी जरूरी है, तभी वह अपने अनुवाद के साथ संपूर्ण रूप से न्याय कर पाएगा।
अगला है विधि का अनुवाद। विधि, दोस्तों, विधि यानी कि कानून संबंधी अनुवाद। इसमें एक भाषा की विधि संबंधी अर्थात कानून की सामग्री का दूसरी भाषा में अनुवाद किया जाता है। कानून की किताबें, अदालत के मुकदमे, तथ्य संबंधी विभिन्न आवेदन पत्र, कानूनी संहिताएँ, नियम अधिनियम, संशोधित अधिनियम आदि कानूनी अनुवाद के अंतर्गत आते हैं। इस प्रकार के अनुवाद में प्रत्येक शब्द का अपना विशेष महत्व होता है और इसमें दोस्तों भावार्थ नहीं, शब्द का अर्थ ही महत्वपूर्ण होता है। इसके प्रत्येक शब्द का अर्थ स्पष्ट होता है और एक शब्द का एक ही अर्थ इसमें अपेक्षित माना जाता है। इस प्रकार के अनुवाद की भाषा पूरी तरह तकनीकी प्रकृति की होती है। अगला है प्रशासनिक अनुवाद। वह अनुवाद जिसमें एक भाषा की प्रशासन संबंधी सामग्री को दूसरी भाषा में परिवर्तित किया जाता है। दोस्तों, इसका संबंध है सरकारी कार्यालयों से होता है, इसलिए इसे कार्यालयी अनुवाद भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत प्रशासन के सभी कागजात, सरकारी पत्र, परिपत्र, सूचनाएँ, अधिसूचनाएँ, नियम, अधिनियम, प्रेस विज्ञप्तियाँ आदि आती हैं। केंद्र सरकार, राज्य सरकार, संसद, विभिन्न मंत्रालय आदि में द्विभाषी तथा बहुभाषी स्थिति के कारण प्रशासनिक अनुवाद के बिना काम करना काफ़ी काम चल ही नहीं सकता। यहाँ भी पारिभाषिक शब्दावली का ही सहारा लिया जाता है और इस अनुवाद में कथ्य यानी कि कही हुई बात काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। अगला है मानविकी एवं समाजशास्त्र का अनुवाद। दोस्तों, ऐसे अनुवाद के लिए अनुवादक का विषय ज्ञान होना अति महत्वपूर्ण माना जाता है। यह अनुसंधान, सर्वेक्षण, परियोजना परियोजना एवं शैक्षणिक, शैक्षिक आवश्यकताओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण होता है और ऐसे अनुवाद में सरलता एवं स्पष्टता अपेक्षित होती है। संचार माध्यमों की सामग्री का अनुवाद। दोस्तों, वर्तमान युग के संचार माध्यमों ने मानव विकास में अपना काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान किया है। संचार माध्यमों के ज़रिए ही वह देश, विदेश और समग्र दुनिया की जानकारी आज हम आसानी से घर बैठे हासिल करते हैं। किंतु विविध देशों में विविध भाषाएँ होने के कारण संचार सामग्री का अनुवाद काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। इस अनुवाद के अंतर्गत मुख्यतः दैनिक समाचार, सभी प्रकार की पत्र पत्रिकाओं, दूरदर्शन तथा आकाशवाणी आदि क्षेत्रों की सामग्री के अनुवाद आते हैं। इन संपर्क माध्यमों में दुनिया के सारे ज्ञान विज्ञान की समस्या समाहित होती हैं। इसमें राजनीति, व्यापार, खेल, विज्ञान, साहित्य आदि की अर्थात जीवन से संबंधित सभी विषय क्षेत्रों की सामग्री उपलब्ध होती है।
तो दोस्तों, ये हमने आज के अध्याय में अनुवाद के कुछ प्रकार जाने, यानी कि अनुवाद कितने प्रकार के होते हैं और उनको कैसे किया जाता है, इस पर चर्चा की। लेकिन अभी आगे के अध्याय में भी हमें इसी श्रृंखला को जारी रखना होगा और अनुवाद के और अन्य प्रकार जैसे शब्दानुवाद, भावानुवाद, सारानुवाद, इन सब पर हम अपने अगले अध्याय में चर्चा करेंगे। उसको सुनने के लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। साथ ही दोस्तों, आपके मन में कोई भी हिंदी विषय से संबंधित प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं शीघ्र ही उसका उत्तर देने की कोशिश करूंगी। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।